हेलो दोस्तों, Dolly's Kitchen में आपका स्वागत है। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चॉकलेट ट्रफल केक की रेसिपी, जो बच्चों और बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आती है। और इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा ताकि आप कुछ मिस ना करें और आपका केक भी सॉफ्ट और टेस्टी बने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले हम एक बोल ले लेंगे, उसके ऊपर एक छलनी रखेंगे और अब हम इसमें डेढ़ कप मैदा डाल देंगे, एक कप चीनी और तीन चम्मच कोको पाउडर हम इसमें मिला देंगे। और इसमें ये आधा चम्मच बेकिंग सोडा और एक चम्मच बेकिंग पाउडर मिलाएंगे। और अब इन सबको हम छान लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर दें। ये हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स तैयार हैं। अब इनको एक साइड रखेंगे। एक बाउल में अब हम ये तीस ग्राम बटर ले लेंगे। ये रूम टेम्परेचर पे है बटर, और इसको विस्क कर लेंगे। अब इसमें हम दो अंडे डाल लेंगे। यहाँ पर अगर आप अंडे यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप आधा कप दही यूज़ कर लें। इसको अब हम विस्क कर लेंगे। ये आधा कप मैंने दूध लिया है, इसको मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्स करूँगी। थोड़ा सा मैंने डाल लिया है और अभी हम इसको एक बार फिर से विस्क करेंगे। अब इसमें मैं एक छोटा चम्मच वनीला एसेंस डाल दूँगी। एक बार फिर हम इसको चलाएंगे। अब इसमें हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा पार्ट मैंने डाल लिया है और अब हम इसको इसमें अच्छे से विस्क करेंगे।
अब मैं इसमें थोड़ा और दूध डाल रही हूँ, ये मुझे थोड़ा थिक लग रहा है इसलिए दूध डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब बचा हुआ अपना सारा ड्राई इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें डाल दूँगी और फिर से हम इसको मिलाएंगे। और अब ये सारा दूध मैंने ले लिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके तैयार करेंगे, एक बैटर तैयार करेंगे। ये मुझे थोड़ा अभी थिक लग रहा है तो मैंने ये एक डेढ़ चम्मच दूध और मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमें एक स्मूथ बैटर चाहिए, ज़्यादा थिक नहीं चाहिए, ज़्यादा लिक्विड भी नहीं चाहिए। अब हम एक टिन को ग्रीस कर लेंगे और इस पर बटर पेपर लगा लिया है हमने। अब हम अपने केक को एक सौ अस्सी डिग्री पर तीस से पैंतीस मिनट के लिए बेक करेंगे। ये देखिए तीस मिनट हो चुके हैं और हमारा केक रेडी है। अब हम इसे चेक कर लेंगे और अब इसको तीस से पैंतीस मिनट के लिए हम फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए केक ठंडा हो गया है। अब हम इसको अनमोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से टैप करेंगे और केक बाहर आ गया है। अब हम इससे बटर पेपर हटा देंगे। ये देखिए कितना सॉफ्ट केक बना है। अब हम केक को बीच से कट करेंगे। देखिए केक को बहुत ही सावधानी से आप कट करें वरना केक टूट सकता है। ये देखिए हमने केक कट कर लिया है। शुगर सिरप स्प्रिंकल कर लेंगे ताकि केक हमारा सॉफ्ट बना रहे। और ये मैंने चॉकलेट गनाश रेडी कर लिया है। इसके लिए मैंने सौ gram dark chocolate compound use किया है और उसमें अस्सी ग्राम क्रीम मिलाकर मैंने इसको तैयार किया है। यहाँ पर हम एक पतली लेयर चॉकलेट गनाश के अपने केक पर फैला लेंगे।
ये मैंने कुछ स्प्रिंकल्स लिए हैं, ये मैं इस पर डाल दूँगी। इससे केक देखने में भी सुंदर लगेगा और खाने में भी इसका स्वाद बढ़ जाएगा। अब मैं ये दूसरा पार्ट लूँगी केक का और इसके ऊपर रखूँगी और इसके ऊपर भी हम चॉकलेट गनाश की एक लेयर फैला लेंगे। अभी हम केक पर क्रम कोट कर रहे हैं और इसको फिर हम दस पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और केक हमारा सेट हो गया है। हमने इसको फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। अब हम इसको एक स्टैंड पर रखेंगे और हमने एक चॉकलेट गनाश फिर से तैयार किया है। इसमें हमने सौ ग्राम क्रीम और सौ gram dark chocolate compound use किया है। केक को स्टैंड पर रखकर अब हम इस पर ये गर्मा गर्म चॉकलेट गनाश जो है पोर कर देंगे। देखिए इस तरह से, ताकि ये चारों तरफ इवनली स्प्रेड हो जाए। ये देखिए कितना शाइनी ये बना है। अब हम एक नाइफ की सहायता से इसको चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब हम केक को सेट होने के लिए पंद्रह मिनट वापस फ्रिज में रखेंगे।
देखिए केक हमने फ्रिज से बाहर निकाले और अच्छे से सेट हो गया है। ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब हम इसको थोड़ा डेकोरेट करेंगे। ये मैंने स्प्रिंकल लिए हैं और इसको मैं केक के चारों तरफ ऐसे लगाऊंगी इस तरह से। इससे केक बहुत ही सुंदर दिखेगा। आप केक को अपने मन चाहे जैसे वैसे डेकोरेट करें। ये देखिए मैंने इसको चारों तरफ लगा दिया है और केक बहुत ही सुंदर दिख रहा है। अब मैं इसको चॉकलेट और वेफर्स के साथ कंप्लीट करूंगी और ये इसका पूरा लुक है। ये बहुत ही सुंदर बना है और आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपका केक कैसा बना है। आप अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ एंजॉय करिए। और आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उसको सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you for watching.